तो दोस्तों वीवो वी नाइनटीन के बारे में और कुछ न्यूज़ आया है और जैसे कि आप लोग जानते हैं अभी लॉकडाउन चल रहा है और इसीलिए सब मार्केट बंद है, कुछ लॉन्च नहीं हो रहा। ऐसे में आप लोग सोच रहे होंगे भाई जब मार्केट बंद है तो ये फ़ोन लॉन्च कहाँ से होगा। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा और इस फ़ोन की Price शायद से कम होने वाला है क्योंकि लॉकडाउन के बाद बहुत सारा फ़ोन लॉन्च होगा और जैसे कि हम सब जानते हैं अभी सब लोगों का इनकम बंद है और अगर ज़्यादा Price रेंज में कोई फ़ोन लॉन्च होता है तो उसको ज़्यादा कोई ले नहीं पाएगा और अगर कम Price में लॉन्च होता है या फिर ऐसा हो सकता है कि कोई फ़ोन लॉन्च हो और फास्ट सेल में ढेर सारा कैशबैक का ऑफर भी मिल सकता है। तो चलिए और आप जान लेते हैं वीवो v19 pro के बारे में। तो यहाँ पर फ़ोन की बैक साइड में सिल्क पॉलीकार्बोनेट ग्लास का बैक देखने को मिलेगी, जैसे कि वीवो वी सेवेंटीन प्रो में देखने को मिला था। और उसके साथ टॉप साइड में क्वाड रियर कैमरा जिसका मेन सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल का, जिसमें सोनी का I am x five eight का सेंसर यूज़ किया जाएगा और एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और एक 5 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और एक 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। हम सब जैसे कि जानते हैं वीवो कैमरा के लिए माना जाता है और वीवो का we series के अंदर वी फिफ्टीन और वी सेवेंटीन प्रो में भी पॉपअप कैमरा देखने को मिला था, लेकिन इस बार वीवो वी नाइनटीन में dual punch hole under display camera देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मुझे COMMENT में जरूर बोलिएगा आपको पॉपअप कैमरा या फिर अंडर डिस्प्ले कैमरा अच्छा लगता है, आपके हिसाब से कौन सा सही है। और अब बात कर लेते हैं इस फोन की डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों इस फोन में आपको 6.4 इंच का full H D plus super AMOLED display panel देखने को मिलेगा और उसी के साथ देखने को मिलेगा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। और जैसे कि मैं आप लोगों को पहले ही बताया था, सेल्फी के लिए डुअल अंडर डिस्प्ले कैमरा देखने को मिलेगा जिसका मेन सेंसर होगा 32 मेगापिक्सल का और एक लेंस होगा 8 मेगापिक्सल का जो कि ultra wide angle photo click करेगा। जब आप ग्रुप फोटो लेंगे तब ये लेंस काम आएगा। और अब बात कर लेते हैं इस फोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों आपने शायद नोटिस किया होगा वीवो का we series के अंदर जितने भी फोन आए हैं उन सारे फोन में प्रोसेसर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो इस फोन में आपको स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेल्व का चिपसेट देखने को मिल सकता है जो कि two point four gigahertz octa core clock speed पे रन करेगा। दोस्तों ये चिपसेट भी बहुत ज़्यादा बुरा नहीं है, इस फोन में भी आप पबजी जैसे गेम विदाउट लैगिंग रन कर पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी ये फोन बना है कैमरे के लिए, तो आप अगर कैमरे के लिए लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ये फोन आपको खरीदना चाहिए। भाई यार बहुत ही मेहनत से वीडियो बनते हैं, प्लीज़ यार एक एक लाइक जरूर कर देना। और अब बात कर लेते हैं इस फोन की बैटरी के बारे में। तो दोस्तों इस फोन में आपको four thousand five hundred M H की बैटरी देखने को मिलेगी जो कि थर्टी थ्री वाट का fast charging को सपोर्ट करता है और उसके साथ type C port three point five का ऑडियो जैक भी देखने को मिलेगा। एंड गाइस ये फोन दो वेरिएंट में आ सकता है जो कि है six G B one twenty eight G B और eight G B one twenty eight G B. और अब बात कर लेते हैं इस फोन की प्राइसिंग के बारे में। दोस्तों प्राइसिंग के बारे में बताने से पहले मैं आप लोगों को कुछ और फोन भी सजेस्ट करूंगा। सबसे पहले देख लीजिए इस फोन की Price. तो इस फोन का जो बेस वेरिएंट है मतलब six G B one twenty eight G वाला, इसका Price शायद से इक्कीस से बाईस हज़ार रुपये तक हो सकता है। और जो एट जी वाला वेरिएंट है उसका Price शायद से चौबीस से पच्चीस हज़ार रुपये तक हो सकता है। तो देखिए पच्चीस हज़ार रुपये आप अगर फ़ोन खरीदने के लिए दे सकते हैं तो मेरे हिसाब से आप शाओमी का के ट्वेंटी प्रो को ले सकते हैं, क्योंकि इस फोन में परफॉर्मेंस भी बहुत ज़बरदस्त देखने को मिलेगा और कैमरा भी बहुत ज़बरदस्त है। और आप अगर पंद्रह से सत्रह हज़ार रेंज के अंदर आते हैं तो आपके लिए पोको एक्स टू बहुत ज़बरदस्त होगा। बाकी Launch Date के बारे में बात किया जाए तो इस फोन का Launch Date कंफर्म हो गया था, लेकिन लॉकडाउन के लिए लॉन्च नहीं हुआ। तो जैसे मुझे और अपडेट मिलते हैं इस फोन के बारे में मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा। तो इस चैनल को SUBSCRIBE करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखिए।